जैसे ही ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आया था 10 सितंबर 2021 को कि आपका Result CA foundation का 13 सितंबर को आ रहा है, इसके बाद सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, क्या ICAI Grace marks Provide करेगा CA foundation exam में मैथ्स पेपर में? अगर प्रोवाइड करेगा तो कितना मार्क्स प्रोवाइड करेगा? इस वीडियो में आपका डाउट क्लियर कर दे रहे हैं। icai 5 जुलाई को एक ANNOUNCEMENT भी लाया था, अगर सीए एग्जाम के किसी भी क्वेश्चन पेपर में आपको कोई भी मिस्टेक लगता है, exam feedback at the rate I C I dot in पे आप मेल कर सकते हो या icai के एड्रेस पे आप स्पीड पोस्ट भी कर सकते हो। आपके मैथ्स पेपर के एग्जाम के बाद मैंने इस रिगार्डिंग UPDATE भी किया था। काफ़ी सारे स्टूडेंट मेल किए थे कि जो भी क्वेश्चन पेपर में एरर था मैथ्स के पेपर में, सीए एग्जाम में Grace marks कब मिलता है, तो या तो क्वेश्चन में मिस्टेक होता है या नहीं तो ऑप्शन में मिस्टेक होता है, then आपको Grace marks मिलता है। आप लोग ये नहीं सोचोगे कि आउट ऑफ सिलेबस जो क्वेश्चन आया उस पर आपको Grace marks मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलने वाला है उस पर। इस बार CA foundation के मैथ्स पेपर में 3 से 5 नंबर के ऑप्शन में मिस्टेक था, तो आप लोग को मिल सकता है 3 से 5 नंबर के बीच में Grace marks. इस रिगार्डिंग icai कोई भी ऑफिशियल ANNOUNCEMENT नहीं निकालेगा। आपको जितना भी मार्क्स आ रहा होगा उसमें 3 से 5 नंबर ऐड कर दिया जाएगा, चाहे जो स्टूडेंट वो क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हो या जो स्टूडेंट उस क्वेश्चन को छोड़ दिए हो, सारे स्टूडेंट को मिलेगा। आप लोग ज़्यादा टेंशन ना लो, रिलैक्स रहो, आप सबका Result बहुत अच्छा आएगा। अपने आप पे विश्वास रखो, आप सबका Result अच्छा रहेगा। मेरा बेस्ट विशेष आप सबके साथ है। जैसे ही कल ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आएगा कि आपका Result आ गया है, तो सबसे पहले ये चैनल UPDATE कर देगा, तो चैनल को SUBSCRIBE करके बने रहो।